Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है ODD ONE OUT, जिसका हम करने जा रहे हैं पार्ट फोर। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। अभी तक हम ODD ONE OUT की तीन टाइप्स पढ़ चुके हैं। पार्ट वन में हमने पढ़े odd one out based on alphabet, part two में हमने पढ़ा odd one out based on words and part three में पढ़ा हमने odd one out based on numbers. सबसे मुश्किल जो था वो पार्ट थ्री ही था। अगर आप पार्ट थ्री भी आसानी से कर सकते हैं तो आपके लिए आज वाला पार्ट तो बच्चों का खेल होगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का पार्ट। आज का पार्ट शुरू करने से पहले आपको बस दो कंसेप्ट मेन है जिन्हें आपको याद रखना है। वो क्या है, एक मिरर इमेज का, दूसरा इन्वर्टेड इमेज का, और तीसरा मिसलिनियस होता है। उसमें क्या होता है कि कोई भी डायग्राम होगी, उस डायग्राम का आपको पैटर्न देखना है और फिर देखना है कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो उस पैटर्न को फॉलो नहीं करता, वो हमारा आ जाएगा ODD ONE OUT. बात करते हैं मिरर इमेज और इन्वर्टेड इमेज की। मिरर इमेज क्या होती है आपको पता है। मिरर इमेज का सीधा सा मतलब है जैसे आप शीशे के सामने खड़े होते हो तो आपका लेफ्ट मिरर इमेज में राइट हो जाएगा और आपका राइट मिरर इमेज में लेफ्ट हो जाएगा। वैसे ही अगर आप अपना लेफ्ट हाथ शीशे पे रखते हैं तो इमेज जो बनेगी मिरर में उसको देख के ऐसा लगेगा कि उसने अपना राइट हाथ मिरर पे रखा है। ठीक है, और सेकंड चीज़ आपने इसमें ये चीज़ याद रखनी है कि इस पे मोस्टली क्वेश्चन जो आते हैं अल्फ़ाबेट बेस्ड पे ही आते हैं। आप बस ये चीज़ याद रखना कि मिरर के पास जो चीज़ लेफ्ट हैंड साइड में दिख रही है तो राइट हैंड साइड में भी वैसे ही डिज़ाइन मिरर के पास दिखेगा। ठीक है, ये चीज़ आपको अभी सुनने में समझ नहीं आ रही होगी, पर जब मैं आपको एग्जांपल्स कराऊंगा आपको समझ आ जाएगी। दूसरा कंसेप्ट हमारा आता है इन्वर्टेड इमेज का। जैसे अगर मिरर आपके सामने रखा हुआ है, आप सीधे ही दिख रहे हो, बस आपका लेफ्ट राइट चेंज हुआ है। वही मिरर अगर आपके सिर के ऊपर रख दिया जाएगा तो जो नीचे से मिरर में देख रहा होगा उसको ऐसा लगेगा कि आप उल्टे खड़े हो, आपका सिर नीचे है और टांगे हवा में है। ठीक है, और अगर उसी मिरर को आपके पैरों के नीचे कर दिया जाएगा तो जो ऊपर से उस मिरर में देख रहा होगा उसको लगेगा कि आपके पैर ऊपर है और सिर नीचे है। तो दोनों ही केसेस में वो आपको उल्टा दिखेगा। जब उल्टा दिखते हैं तो उसी को हम कहते हैं इन्वर्टेड। ठीक है, कोई कंसेप्ट नहीं है। जब आपका मिरर आपके सिर के ऊपर रखा होगा तो आपका सिर मिरर के सबसे पास होगा, तो इमेज जो बनेगी उसमें भी आपका सिर मिरर के सबसे पास होगा। इन, अब आप खड़े हैं तो जब इमेज उल्टी हो जाएगी तो शीशे में आपको ऐसा लगेगा कि आप सिर के बल खड़े हैं, आपके पैर हवा में है और सिर नीचे है। ठीक है, यही कंसेप्ट है। ये पार्ट बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसलिए मैं चाहूँगा कि क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आपको बताने से पहले आप एक बार खुद उन क्वेश्चंस को ट्राई कीजिए। तो मैं आपको हर क्वेश्चंस के लिए आपको सॉल्व करने के लिए पंद्रह सेकंड दूंगा। टोटल ग्यारह क्वेश्चन होंगे आज के पार्ट में, तो आप हर क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा पहले। पंद्रह सेकंड में आपको हर क्वेश्चन के लिए दूंगा और वीडियो के एंड में कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपने ग्यारह में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। ठीक है, तो ये रहा पहला क्वेश्चन।
अब देखते हैं हमारा सॉल्यूशन क्या होगा। तो पहली इमेज जो आपको ए ऑप्शन में दिख रही है उसमें एक एस है और उसके आगे ही एक उल्टा डिज़ाइन है जो उससे काफ़ी सिमिलर मैच करता है। तो हम क्या करेंगे, एस के आगे एक लाइन जैसी बना देंगे और इस लाइन को मानेंगे कि ये एक मिरर है। आप देख सकते हैं, मैंने आपको बताया था कि जो एस के सामने इमेज बनी है ये उसकी मिरर इमेज है। वैसे ही एल के बीच अगर हम लाइन मारें तो दिखेगा कि एल के सामने जो इमेज है वो उसकी मिरर इमेज है। सिमिलरली ऑप्शन सी में एन के सामने जो है वो उसकी मिरर इमेज है। पर जब हम ऑप्शन डी में आते हैं और आप एक ऐसी ही लाइन मारते हो जो आपने पिछले तीन ऑप्शंस में मारी, तो आपको दिखेगा कि ये टी की मिरर इमेज नहीं है, इसमें टी उल्टा हो चुका है, यानी ये टी की इन्वर्टेड इमेज है। तो यही चीज़ इसको ODD ONE OUT बनाती है और हमारा आंसर है ऑप्शन डी। या, या नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब आते हैं इसके सोल्यूशन पे। आप देख सकते हैं कि पहली इमेज में क्या है, एक सर्कल है, उसके अंदर तीन सर्कल बनाए हुए हैं जिसमें से एक सर्कल डार्क है। दूसरी इमेज में एक ट्राइंगल है, उसके अंदर भी तीन ट्राइंगल बनाए हुए हैं और एक ट्राइंगल डार्क है। सेम सी में भी एक स्क्वायर है, तीन अंदर स्क्वायर हैं, इसमें दो डार्क हैं। इस पॉइंट पे देखिए, ध्यान दीजिए, दो डार्क हैं। और ऑप्शन डी में एक पेंटागन है और उसके अंदर भी तीन पेंटागन हैं जिसमें से एक डार्क है। तो एक हमारा सी ऑप्शन ही है जिसमें दो फिगर्स डार्क हैं, बाकी सब में एक एक डार्क है। तो हमारा ODD ONE OUT हो गया ऑप्शन सी। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये है हमारा क्वेश्चन, आपको पंद्रह सेकंड दिए जाते हैं, करिए इसे सॉल्व। अब देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास जो फिगर्स हैं वो सारी सर्कल हैं, चारों सर्कल्स के बीच एक एक लाइन है। और अपनी फिगर ए में देखिए तो लाइन के एक लेफ्ट साइड डॉट है, एक राइट साइड डॉट है। वैसे ही बी में एक राइट साइड डॉट है, एक लेफ्ट साइड डॉट है। हमारी फिगर डी में भी एक लेफ्ट साइड डॉट है, एक राइट साइड डॉट है। तो सिर्फ एक फिगर सी ही है जिसमें दोनों डॉट्स जो हैं वो लाइन के एक ही तरफ हैं। तो हमारा क्लियरली ODD ONE OUT हो जाएगा ऑप्शन सी। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पंद्रह सेकंड दिए जा रहे हैं, इसे सॉल्व कीजिए।
तो देखते हैं अब इसका सॉल्यूशन। जैसा कि आप देख सकते हैं कि फिगर ए जो है वो इन्वर्टेड इमेज के कंसेप्ट पे है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही समझाया था इन्वर्टेड इमेज क्या होगा कि आपका अल्फ़ाबेट जो है वो उल्टा दिखने लग जाएगा। सेम फिगर बी भी इन्वर्टेड इमेज के कंसेप्ट में है। फिगर सी में जैसा एन हमें ऊपर दिख रहा है वैसा ही एन हमें नीचे दिख रहा है और figure D same inverted image के कंसेप्ट पे है। तो क्लियरली हमारा ODD ONE OUT यहाँ पर है ऑप्शन सी, क्योंकि इसमें अल्फ़ाबेट जैसा लाइन के ऊपर दिख रहा है सेम टू सेम वैसा ही अल्फ़ाबेट लाइन के नीचे दिख रहा है। इसमें इन्वर्टेड इमेज का कंसेप्ट अप्लाई नहीं हुआ है, जबकि बाकी तीन फिगर्स में इन्वर्टेड इमेज का कंसेप्ट अप्लाई हुआ है। तो ये आ गया हमारा ODD ONE OUT. तो हमारा ऑप्शन सी हो गया ODD ONE OUT. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पंद्रह सेकंड दिए जा रहे हैं, इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अब आप देख सकते हैं कि जो फिगर हमें दी गई है वो इंडिया की करेंसी का सिंबल है, यानी ये रुपी का सिंबल है। अब अगर हम अपनी ए की फिगर को 180 degree clockwise direction, clockwise direction यानी जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुई और कांटे चलते हैं उस डायरेक्शन में घुमाएंगे तो हमारे पास फिगर बी आ जाएगी। सेम अगर हम फिगर बी को 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन यानी कि घड़ी जिस डायरेक्शन में चलती है उसके उल्टी डायरेक्शन में घुमा देंगे तो हमारे पास फिगर सी आ जाएगी। पर फिगर डी के लिए हमें इसको रोटेट नहीं करना है, इसको फ्लिप करना है। तो इकलौता ऑप्शन डी ही है जिसमें ये फिगर लाने के लिए हमें फ्लिप करने की ज़रूरत पड़ रही है, जबकि पहले तीन ऑप्शन में हम सिर्फ रोटेट कर रहे हैं तो उससे भी हमारा काम बनता जा रहा है। तो हमारा ODD ONE OUT आ गया ऑप्शन डी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पंद्रह सेकेंड दिए जा रहे हैं इसके लिए भी, इसे सॉल्व कीजिए। अब देखते हैं इसका सॉल्यूशन। देखिए फिगर ए में क्लियरली आपको नज़र आ रहा है कि आधा पोर्शन जो कि लेफ्ट साइड का है वो खाली है, जबकि आधा पोर्शन जो कि राइट साइड में है वो शेडेड है। सेम फिगर बी में लेफ्ट साइड का पोर्शन शेडेड है आधा और राइट साइड का खाली है। आगे बढ़ते हैं हमारी फिगर सी पे, तो हमें सिमिलर कंसेप्ट नज़र आ रहा है। आधी फिगर जो है वो शेडेड है जो कि नीचे का पोर्शन है और आधी फिगर खाली है जो कि ऊपर का पोर्शन है। आते हैं हमारे ऑप्शन डी में, तो आप इसमें क्लियरली देख सकते हैं कि आधे से कहीं ज़्यादा पोर्शन शेडेड है और बहुत छोटा सा पोर्शन है जो खाली है। तो हमारा ODD ONE OUT इसमें कौन सा होगा? ऑप्शन डी। क्यों? क्योंकि बाकी तीन ऑप्शन में आधा पोर्शन शेडेड था, आधा खाली था, और इस ऑप्शन में शेडेड पोर्शन काफ़ी ज़्यादा है। तो ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। पंद्रह सेकेंड दिए जा रहे हैं, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। अब यहाँ आपकी स्क्रीन पर चार अल्फ़ाबेट्स नज़र आ रहे हैं। अगर ये अल्फ़ाबेट सीरीज़ का क्वेश्चन होता तो हम सबसे पहले अप्रोच लगाते कि इन अल्फ़ाबेट्स को इनकी न्यूमेरिकल वैल्यू असाइन करते और उन वैल्यूज़ पर हम काम करते। पर ये पार्ट अल्फ़ाबेट सीरीज़ से बिल्कुल रिलेटेड नहीं है, ये पार्ट है फिगर्स का। और मैंने आपको बताया है कि फिगर्स के पार्ट में आपको सिर्फ दो तीन कंसेप्ट याद रखने हैं। एक है मिसलेनियस जो कि टोटली डायग्राम बेस्ड होगा, दूसरा है मिरर इमेज, तीसरा है इन्वर्टेड इमेज। तो आप देखेंगे कि मिसलेनियस तो ये होगा नहीं क्योंकि डायग्राम वाला क्वेश्चन तो ये बिल्कुल नहीं है। जैसे पिछले दो क्वेश्चन हमने किए थे वैसे क्वेश्चन होते हैं डायग्राम वाले कि एक तीन डायग्राम्स बनी हुई हैं, वो एक पैटर्न को फॉलो करती है, चौथी एक उस पैटर्न को फॉलो नहीं करती होगी तो वो आ जाएगी ODD ONE OUT. पर ये क्वेश्चन जो है डायग्राम वाला नहीं है, तो यानी इस पर मिरर इमेज या फिर इन्वर्टेड इमेज का कंसेप्ट लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि ये चारों की चारों इमेज इन्वर्ट हो सकती हैं और एक डिफरेंट इमेज बनाएंगी, तो इस पर इन्वर्टेड इमेज का कंसेप्ट नहीं बनेगा क्योंकि चारों की चारों डिफरेंट इमेज बनाएंगी तो चारों की चारों ही ऑड हो जाएंगी। हम काम करेंगे मिरर इमेज पे। मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था कि कौन-कौन से ऐसे अल्फ़ाबेट होते हैं जो मिरर इमेज बनाने के बावजूद भी नहीं बदलते। तो ए टी वी यानी कि हमारा ऑप्शन ए, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी वो इमेजेस हैं जो मिरर इमेज बनने के बावजूद भी अपनी ओरिएंटेशन, अपनी डायग्राम चेंज नहीं करती। एक एल ही इनमें एक ऐसा अल्फ़ाबेट है जो मिरर इमेज में अपनी ओरिएंटेशन को चेंज कर देता है। तो हमारा ODD ONE OUT आ गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट आते हैं, इस क्वेश्चन के लिए भी मैं आपको पंद्रह सेकंड दे रहा हूं, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए। अब देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। अगेन ये क्वेश्चन अल्फ़ाबेट्स पे बेस्ड है, तो हम इस पे जो लॉजिक्स लगाएंगे वो होगा एक मिरर इमेज का, दूसरा इन्वर्टेड इमेज का। अब आप देख सकते हैं कि जे के नीचे एक लाइन बनी है और उसकी इन्वर्टेड इमेज हमें नीचे ही दिख रही है, तो यानी ये क्वेश्चन होगा इन्वर्टेड इमेजेस के कंसेप्ट पे। ए ऑप्शन में इन्वर्टेड इमेज बन रही है, बी ऑप्शन में जैसा एफ हमें ऊपर दिख रहा है वैसा ही एफ हमें नीचे दिख रहा है, सी ऑप्शन में भी इन्वर्टेड इमेज बन रही है एम की, और डी ऑप्शन में भी इन्वर्टेड इमेज बन रही है ए की। तो हमारा ODD ONE OUT कौन सा हो गया? हमारा ODD ONE OUT हो गया ऑप्शन बी, क्योंकि वो इन्वर्टेड इमेज नहीं बना रहा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पंद्रह सेकंड इसके लिए भी आपको दिए जा रहे हैं, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। जैसा कि पहला इमेज आप देख सकते हैं कि सर्कल के अंदर एक स्क्वायर है, वैसे ही ऑप्शन बी में सर्कल के अंदर एक हेक्सागन है। हेक्सागन यानी वो फिगर जिसकी छः साइड्स होती हैं। सिमिलरली ऑप्शन सी में सर्कल के बीच में एक ट्राइंगल है और ऑप्शन डी में ट्राइंगल के बीच सर्कल है। या हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि सर्कल के बाहर एक ट्राइंगल है। तो एक लौता ऑप्शन डी ही है जिसमें जो फिगर है वो सर्कल के बाहर आ रही है, बाकी तीनों ऑप्शन में फिगर सर्कल के अंदर है। तो हमारा ODD ONE OUT हो जाएगा ऑप्शन डी। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पंद्रह सेकंड दिए जा रहे हैं और इस क्वेश्चन को भी आपको सॉल्व करना है। तो देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। हमारे पास चार सर्कल्स हैं। ऑप्शन ए में एरो अंदर से बाहर जा रहा है, ऑप्शन बी में एरो अंदर से बाहर जा रहा है, ऑप्शन सी में एरो अंदर से बाहर जा रहा है, जबकि ऑप्शन डी में एरो बाहर से सर्कल के अंदर आ रहा है। तो क्लियरली हमारा ODD ONE OUT कौन हो गया? हमारा ODD ONE OUT हो गया ऑप्शन डी। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगेन पंद्रह सेकंड दिए जा रहे हैं, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए। तो देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। हमारे ऑप्शन ए में एक बाहर एक रेक्टेंगल जैसी फिगर है, सेम अंदर एक रेक्टेंगल जैसी फिगर है शेडेड। हमारा ऑप्शन बी भी उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए नजर आ रहा है कि बाहर एक सर्कल है और अंदर भी एक सर्कल है जो कि शेडेड है। ऑप्शन सी में बाहर की फिगर जो है वो है एक पेंटागन। पेंटागन यानी ऐसी फिगर जिसकी पांच साइड्स होती हैं, जबकि अंदर हमें दिख रहा है ट्राइंगल। ऑप्शन डी में बाहर भी ट्राइंगल, अंदर भी ट्राइंगल और वो भी शेडेड। तो क्लियरली हमारा ऑप्शन सी जो है इस पैटर्न को फॉलो नहीं करता, तो वो हो जाएगा हमारा ODD ONE OUT. इसी के साथ हमारा ODD ONE OUT चैप्टर के जो लास्ट पार्ट है वो भी ख़त्म होता है और हमारा ODD ONE OUT चैप्टर पूरा का पूरा भी ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।